Hello friend, welcome back to my YouTube channel. दोस्तों, इस वीडियो में हम उदासीनीकरण अभिक्रिया के बारे में जानेंगे। तो गाइस चलिए वीडियो शुरू करते हैं। उससे पहले बहुत से लोगों ने अभी चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, क्योंकि हम यहाँ पर 2021 बोर्ड के हिसाब से अकॉर्डिंग जो है क्वेश्चन आंसर की तैयारी करेंगे, ठीक है। इसलिए आप चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलिए। तो गाइस चलिए वीडियो शुरू करते हैं। दोस्तों, उदासीनीकरण अभिक्रिया बहुत बार एग्ज़ाम में आ चुका है, ठीक है, और इसके चांसेस भी आने के बहुत ज़्यादा हैं, ठीक है। ये ज़्यादा टफ क्वेश्चन भी नहीं है और ज़्यादा इजी भी नहीं है, मतलब ठीक ठाक लेवल का है, ठीक है। और आप जब एग्ज़ाम में ये क्वेश्चन आएगा तो इसी टाइप से पूछा जाएगा कि उदासीनीकरण अभिक्रिया को उदाहरण सहित समझाइए, ठीक है। तो आपको दोस्तों इसी प्रकार से लिखना है जैसा कि मैं आपको बता रहा हूँ। कोई भी आपका एक नंबर न यहाँ से काट नहीं पाएगा, कोई भी एग्जामिनर आपको एक नंबर कम नहीं देगा, ठीक है। हर कोई एग्जामिनर आपको यहाँ पे पूरे नंबर देगा अगर आप इस तरीके से लिखते हो, ठीक है। तो गाइस चलिए वीडियो शुरू करते हैं। तो एक बार हम इसकी पहले परिभाषा पढ़ेंगे, उसके बाद हम इसे समझेंगे, ठीक है। तो दोस्तों यहाँ पे परिभाषा है कि जब अम्ल व क्षारक की परस्पर अभिक्रिया होती है तो इसके फलस्वरूप लवण का निर्माण होता है। इस अभिक्रिया को उदासीनीकरण अभिक्रिया कहते हैं। समझिए, अच्छे से समझिए, पहले आप इसे अच्छे से एक बार रीड कीजिए, उसके बाद यहाँ पे हम इसे पढ़ेंगे, समझेंगे, ठीक है। तो दोस्तों यहाँ पे कह रहा है कि जब अम्ल व क्षारक की, दो पॉइंट यहाँ पे आ रहे हैं, एक पहला एसिड और दूसरा बेसिस, ठीक है। जब अम्ल व क्षारक की परस्पर अभिक्रिया होती है, मतलब जब अम्ल और क्षारक आपस में रिएक्शन करते हैं तो उसके फलस्वरूप लवण का निर्माण होता है। यहाँ पे देखिए, क्षारक की परस्पर अभिक्रिया होती है तो इसके फलस्वरूप लवण का निर्माण होता है। साफ शब्दों में अगर मैं कहूँ कि अगर जो अम्ल और क्षारक है, यहाँ पे एक दो डायग्राम देखिए, एक को अम्ल ले लीजिए और दूसरे को क्षारक ले लीजिए। अगर मैं इन दोनों की रिएक्शन आपस में करवाऊँ तो इसके फलस्वरूप लवण का निर्माण होते हैं। लवण जिसको कि हम सॉल्ट कहते हैं, ठीक है, तो उसका निर्माण होता है। इस प्रक्रिया को हम क्या कहते हैं, उदासीनीकरण अभिक्रिया कहते हैं। बहुत सिंपल है कि अगर अम्ल और क्षारक आपस में रिएक्शन करते हैं तो उसके फलस्वरूप लवण का निर्माण होता है। यहाँ पे दूसरी एक पॉइंट, एक इम्पॉर्टेंट पॉइंट, लवण के साथ यहाँ पे कंडीशन है कि लवण के साथ यहाँ पे आपका जल भी निकलता है, ठीक है, वाटर भी यहाँ पे निकलता है। अर्थात अगर हम आ, पूरा डिटेल्स में कहें तो यहाँ पे ये चीज़ होगी कि जब अम्ल और क्षारक की अभिक्रिया होती है तो इसके दौरान लवण और जल का निर्माण होता है, तो इस अभिक्रिया को हम उदासीनीकरण अभिक्रिया कहते हैं। समझ में आ गया? चलिए इसके थ्रू समझते हैं। यहाँ पे देखिए एक अम्ल है प्लस क्षारक है, तो यहाँ पे मिलकर लवण बन रहा है और साथ में आपका जल निकल रहा है। तो यही है आपकी उदासीनीकरण अभिक्रिया। अब आप सोच रहे होंगे कि हम इसे उदासीनीकरण अभिक्रिया क्यों कहते हैं, तो इसका जवाब मैं मैं आपको देता हूँ। उदासीनीकरण अभिक्रिया इसको इसलिए कहते हैं क्योंकि जो यहाँ पे लवण बनता है वह उदासीन होता है, ठीक है, जो सॉल्ट होता है उदासीन होता है, इसीलिए हम इस अभिक्रिया को उदासीनीकरण अभिक्रिया कहते हैं। एक एग्जाम्पल के थ्रू यहाँ पे समझेंगे। तो चलिए यहाँ पे मैंने एक सिंपल सा बहुत इजी सा उदाहरण लिया है। इजी सा इसलिए लिया है ताकि आप अच्छे से इसको समझ पाएँ। तो दोस्तों यहाँ पे उदाहरण है H C L plus N A O H. H C L जैसा कि मैंने आपको बताया था अम्ल और क्षार की रिएक्शन करानी है, तो यहाँ एच सी एल अम्ल है और एन ए ओ एच क्षार है। तो इसके अगर हम रिएक्शन कराते हैं तो यहाँ पे आगे देखिए एक तो एन ए सी एल बन रहा है और दूसरा एच टू निकल रहा है। मैंने कंडीशन भी आपको ऊपर बताई थी कि एक तो लवण निकलेगा और एक आपका वाटर निकलेगा, ठीक है। तो लवण में यहाँ देखिए सोडियम क्लोराइड निकल रहा है और एच टू निकल रहा है, ठीक है। अगर आप इसे समझना चाहते हैं तो यहाँ पे देखिए कि ये कैसे होता है। तो देखिए एच जो एच सी एल होता है उसमें एच पॉजिटिव होता है और सी एल नेगेटिव होता है। वैसे अगर बात करें एन ए ओ एच में तो एन ए में एन ए पॉजिटिव होता है और ओ एच नेगेटिव होता है। अब जो ये वाला एच पॉजिटिव है, ठीक है, एच सी एल वाला जो एच पॉजिटिव है ये क्या करता है कि ओ एच नेगेटिव सा, के साथ मिलकर एच टू ओ बनाता है, और ये जो ये वाला एन है ये इस क्लोरीन के साथ मिलकर एन ए सी एल बनाता है। तो दोस्तों यही है उदासीनीकरण अभिक्रिया। इसी प्रकार से आप एग्जाम में लिखेंगे। तो गाइज़ आशा करूंगा कि आपको समझ में आ गया होगा। अगर आपका कोई डाउट है तो कमेंट सेक्शन में ज़रूर पूछिए, मैं कोशिश करूंगा कि आपके जवाब दूँ, ठीक है। तो गाइज़ चलिए मिलते हैं अगली वीडियो में। Thanks for watching.